मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल Story Lovers में स्वागत है। अगर आपको मेरे चैनल की स्टोरी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कीजिए। ओके, फिर एफएफ का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने सुना था कि लेंजा और विंग लंच करने के लिए जाते हैं। अब आगे लेंजा विंग को पास के ही रेस्टोरेंट में लेके जाता है। विंग को बहुत ही अच्छा लग रहा था क्योंकि शादी के बाद पहली बार वो रेस्टोरेंट में खाना खाने आया था, वो भी अपनी हवी के साथ। विंग बहुत ही खुश नजर आ रहा था। लेंजा पूछता है, विंग क्या बात है, तुम आज बहुत खुश हो? विंग कहता है, हबी आज मैं काफ़ी दिनों बाद रेस्टोरेंट में खाना खाने आया हूँ, इसलिए मुझे अच्छा लग रहा है। लेंजा कहता है, बेबी अगर ऐसी बात है तो हम हर रोज़ रेस्टोरेंट में आ सकते हैं खाना खाने के लिए। विंग अपने मन में कहता है, ये तो कितना अच्छा है, अगर इसे गुस्सा ना आए तो ये दुनिया का बेस्ट हस्बैंड है। लेंजा विंग से कहता है, बेबी अगर तुमने खाना खा लिया तो चले हम, हमें हॉस्पिटल भी जाना है। विंग कहता है, हाँ ठीक है, मैंने खा लिया, चलो अब चलते हैं हॉस्पिटल। लेंजा और विंग दोनों कार में बैठते हैं और हॉस्पिटल के लिए निकल जाते हैं। हॉस्पिटल में डॉक्टर पहले से ही लेंजा का इंतज़ार कर रहा था। जब लेंजा और विंग हॉस्पिटल पहुंचते हैं तो डॉक्टर देखता है कि लेंजा किसी नए पर्सन के साथ आया है। डॉक्टर लेंजा से पूछते हैं, लेंजा ये किसको साथ लेके आए हो तुम? लेंजा कहता है, डॉक्टर अंकल ये मेरा वाइफ है, मैंने कुछ समय पहले ही मैरिज की है। डॉक्टर कहते हैं, बहुत अच्छे, ये ओमेगा बहुत ही ब्यूटीफुल है, तुम्हारी जोड़ी बहुत ही अच्छी लग रही है। ऐसा कहकर डॉक्टर लेंजा को मेडिसिन दे देते हैं। लेंजा और विंग डॉक्टर के केबिन से बाहर निकल जाते हैं। जैसे ही केबिन से वो दोनों बाहर निकलते हैं, डॉक्टर कहता है, लेंजा मुझे माफ़ कर देना, मैं ऐसा नहीं चाहता कि मैं तुम्हें गलत मेडिसिन दूं, लेकिन मेरी भी फैमिली है, मैं क्या करूं। जब तुम बचपन में बीमार थे तो मैंने पूरी कोशिश करके तुम्हारी जान बचा ली थी, लेकिन तुम्हारे अंकल की वजह से मुझे तुम्हें गलत दवाइयाँ देनी पड़ रही हैं। सॉरी लेंजा, तुम मुझे माफ़ कर देना। भगवान करे कि तुम अपनी वाइफ के साथ खुश रहो। ऐसा कहकर डॉक्टर के आंखों से आंसू झलक जाते हैं। ऐसा नहीं है कि डॉक्टर लेंजा को गलत दवाइयाँ पैसों की वजह से दे रहे हैं, बस कारण ये है कि वो भी अपनी फैमिली से प्यार करते हैं और वो अपनी फैमिली को किसी भी हालत में खोना नहीं चाहते। जब कई साल पहले लेंजा के अंकल ने डॉक्टर को धमकी दी कि या तो वो लेंजा को गलत दवाइयाँ दें या फिर अपनी फैमिली से हाथ धोएं, तो डॉक्टर ने मजबूरी में लेंजा को गलत दवाइयाँ दी। इधर लेंजा और विंग कार में बैठ जाते हैं। लेंजा सारी दवाइयाँ विंग को पकड़ा देता है और कार चलाने लगता है। विंग की नज़र दवाइयों पे पड़ती है तो वो लेंजा से कहता है, लेंजा ये विटामिन्स की दवाइयाँ तुम्हें कुछ अलग नहीं लगती? लेंजा कहता है, नहीं तो ये ठीक तो है, मैं तो यही खाता हूँ। विंग इस बात को इग्नोर कर देता है। उसे लगता है कि लेंजा ठीक ही कह रहा होगा, आखिर वो काफ़ी समय से दवाइयाँ खा रहा है। लेंजा विंग की कार मेंशन पहुँच जाती है। इधर विलेज में नी हुसैन पहुँच जाता है। नी हुसैन जैसे ही विलेज पहुँचता है और सीधा विंग के घर जाता है। नी हुसैन जाते ही कहता है, आंटी आपने मुझे बुलाया था, क्या काम है? नी हुसैन और सारी वी फैमिली लिविंग रूम में इकट्ठे होते हैं। वी फैमिली नी हुसैन को सारी बात बता देते हैं कि विंग की शादी कैसे फोर्सली हो गई है, लेंजा ने कैसे गन पॉइंट पे उससे शादी की है और उसने कैसे विंग का कॉलेज जाना बंद करवा दिया है। नी हुसैन की आंखों में आंसू आ जाते हैं क्योंकि वो विंग से बहुत प्यार करता था।
वो विंग को हर खुशी देना चाहता था, लेकिन उसे नहीं पता था कि वो शहर जाएगा और यहाँ पे विंग की शादी हो जाएगी। वो तो कभी विंग से अपने प्यार का इजहार भी नहीं कर पाया। नी हुसैन अपने मन में कहता है, विंग मैंने तुमसे कहा था कि तुम अपना ख्याल रखना, किसी मुसीबत में मत पड़ना, लेकिन देखो तुमने क्या किया। तुम तो इतने बड़े मुसीबत में फंस गए हो, अब मैं क्या करूँ? मिसेस भी नी हुसैन से कहती है, नी हुसैन तुम क्या सोच रहे हो? अब हमारी सारी उम्मीद तुमसे ही है, हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा हम क्या करें। हमें पता है तुम कोई ना कोई तो उपाय सोच लोगे विंग को इस मुसीबत से निकालने के लिए। प्लीज़ नी हुसैन कुछ तो सोचो ना, विंग तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड है, तुम उसे ऐसे मुसीबत में नहीं छोड़ सकते। नी हुसैन अपने मन में कहता है, आंटी वो सिर्फ मेरा बेस्ट फ्रेंड नहीं है, वो मेरी ज़िंदगी है और मैं उसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। अगर उसे मेरी जान भी चाहिए तो मैं दे दूँगा, लेकिन उसकी शादी हो गई, अब मैं क्या कर सकता हूँ इसमें। विंग क्या तुम अपने हस्बैंड के साथ खुश हो? अगर तुम खुश हो तो मैं भी तुम्हारे लिए खुश हूँ, लेकिन अगर तुम अपने हस्बैंड के साथ दुखी हो तो तुम फिक्र मत करना, मैं किसी भी हालत में तुम्हें उस साइको से बचा लूँगा, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े, लेकिन उससे पहले तुम्हारे हस्बैंड की सारी इंक्वायरी मुझे निकालनी होगी। हाँ, उसकी इंक्वायरी निकालना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं कुछ भी करके निकाल ही लूँगा। क्या पता फिर तुम्हें मेरे प्यार का एहसास हो कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। विंग बचपन से आज तक क्या तुम्हें कभी मेरी आंखों में प्यार नज़र नहीं आया तुम्हारे लिए? नी हुसैन अपने ही ख्यालों की दुनिया में गुम था। तभी मिसेस वी कहती है, नी हुसैन तुम्हारा कुछ समझ में नहीं आता, तुम फिर कहाँ खो गए? तुम मेरी बात सुन भी रहे हो या अपनी दुनिया में खोए हुए हो? नी हुसैन कहता है, नहीं आंटी मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, आप बताइए मैं कैसे मदद कर सकता हूँ आपकी? आप जो कहोगे मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। मिसेस भी कहती है, यहाँ हम सब तुमसे उम्मीद लगा के बैठे हैं और तुम हमसे ही पूछ रहे हो कि क्या करना चाहिए। नी हुसैन कहता है, अच्छा ठीक है आंटी, क्या आपको कंफर्म है कि विंग अपने हस्बैंड के साथ खुश नहीं है? अगर विंग अपने हस्बैंड के साथ खुश है तो हमें बीच में नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि ऐसा ना हो कि हम कुछ ऐसा कदम उठा लें जिसका बाद में हमें रिग्रेट हो। इससे अच्छा ये होगा कि हम सोच समझ के कदम उठाएं। पहले हमें कंफर्म हो जाना चाहिए कि विंग अपने हस्बैंड के साथ खुश नहीं है। मिसेस वी कहती है, अच्छा फिर तुम ही बताओ हमें क्या करना चाहिए। नी हुसैन कहता है, आंटी क्या शादी के बाद आपने कभी भी विंग से बात की? बात करने पर आपको कैसा फील हुआ? क्या वो खुश नहीं है? मिसेस वी कहती है, हमने कभी भी बात नहीं की, हमारे पास कोई भी सोर्स नहीं था उससे बात करने का। हाँ, लेकिन हमें कुछ जानकारी मिली है विंग के बारे में। जियांग का एक फ्रेंड है जो विंग के साथ शहर में पढ़ता है, उसी ने हमें जानकारी दी विंग के बारे में। और फिर मिसेस वी जो एक्सीडेंट वेनिंग के साथ हुआ था वो नी हुसैन को बता देती है और वो कहती है, लेंजा ने वेनिंग के सामने विंग को चाटा मारा था। मिसेस वी के आंखों में आंसू थे और वो कहती है, लेंजा ने विंग को बालों से खींचा था।
नी हुसैन, तुम्हें पता है ना कि हम विंग से कितना प्यार करते हैं? हमने कभी उसे उंगली से भी नहीं मारा और उसने उसे चाटे से मारा। उसने उसके बाल खींचे, तुम्हें बताओ हम उस पर कैसे भरोसा कर सकते हैं? जैसे ही ये सारी बातें नी हुसैन सुनता है, वो गुस्से में आ जाता है। उसने जो कांच का गिलास अपने हाथ में पकड़ा था उसे वो गुस्से में दबा देता है, जिसके कारण कुछ कांच के पीस उसके हाथ में धस जाते हैं। नी हुसैन के हाथों से ब्लड निकलने लगता है। मिसेस भी कहती है, ये क्या हुआ, देखो कितना ब्लड निकल रहा है। नी हुसैन तुम्हारा ध्यान कहाँ है, देखो तुमने कितनी चोट पहुंचा ली अपने आप को। फिर मिसेस भी जियांग चैंग को कहती है, जियांग चैंग नी हुसैन को अपने कमरे में ले जाओ, देखो कितना ब्लड निकल रहा है, इसके हाथों को ट्रीट करो नहीं तो इन्फेक्शन हो जाएगा। जियांग चैंग नी हुसैन को अपने कमरे में लेके जाता है और उसके हाथों को ट्रीट करने लगता है। जियांग चैंग कहता है, नी हुसैन अगर तुम विंग से इतना ही प्यार करते थे कि सिर्फ तुमने ये सुना कि उसके Psycho Husband ने उसे चाटा मारा था तो तुमने गुस्से में अपने आप को चोट पहुंचा ली, फिर तुमने कभी भी विंग से अपने प्यार का इजहार क्यों नहीं किया? जियांग चैंग की आंखों में आंसू थे और वो रोते हुए कहता है, नी हुसैन तुम्हें अपने प्यार का इजहार कर देना चाहिए था, क्या पता तुम अपने प्यार का इजहार करते और विंग तुम्हें एक्सेप्ट कर लेता, फिर वो साइको हमारे विंग की ज़िंदगी में नहीं आता। नी हुसैन सरप्राइज लुक के साथ जियांग चैंग को देखता है और कहता है, ब्रदर आपको कैसे पता चला कि मैं विंग को पसंद करता हूँ? जियांग चैंग कहता है, मुझे बचपन से ही पता है कि तुम उसे पसंद करते हो, कैसे तुम उसकी हर गलती को छुपाने की कोशिश करते हो और उसे प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हो। कोई अंधा भी तुम्हारी आंखों में प्यार देख सकता है उसके लिए, बस वही बेवकूफ़ नहीं देख पाया कि तुम उससे कितना प्यार करते हो। जियांग चैंग रोते हुए कहता है, नी हुसैन तुम्हें क्या लगता है वो साइको हमारे विंग को ज़्यादा टॉर्चर कर रहा होगा? नी हुसैन तुम्हें पता है ना कि विंग को आज़ादी कितनी पसंद है और उस साइको ने उसे कॉलेज जाने से भी रोक रखा है। सोचो जो इंसान कॉलेज जाने से रोक सकता है, तुम्हें क्या लगता है उसे घूमने देता होगा? तुम्हें पता है ना उसे मस्ती करना कितना पसंद है, मुझे नहीं लगता उसे मस्ती करने देता होगा। नी हुसैन जियांग चैंग से कहता है, जियांग ब्रदर आप फिक्र मत करो, हम कोई ना कोई उपाय ढूंढ लेंगे इस मुसीबत से बचने के लिए। मैं जानता हूँ कि आप विंग से बहुत प्यार करते हैं और आप उसे मुसीबत में नहीं देख सकते, लेकिन इतना टेंशन लेने से कुछ नहीं होगा। आप फिक्र मत करो, हम विंग से कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, हम कोई ना कोई सॉल्यूशन ढूंढ ही लेंगे। ओके गाइस, आज का पार्ट यहीं रखते हैं, बाय, थैंक यू.